देश का चौथा सबसे बड़ा निजी बैंक yes bank संकट के दौर में इस वक्त है और संकट से उबारने के लिए कल RBI ने कुछ कदमों का ऐलान भी किया तो बैंक के खाताधारकों में हड़कंप मच गया है। एक महीने के लिए बैंक से पचास हजार रुपए से ज्यादा रकम निकालने पर रोक लगा दी गई है। इससे एटीएम पर पैसा निकालने वालों की लंबी कतार लग गई है। लेकिन इस बीच सरकार का बैठकों का दौर भी जारी है। वित्त मंत्री से सेबी चीफ भी मिलने वाले हैं और ये कहा है कि खाताधारकों को डरने की जरूरत नहीं है। थोड़ी देर में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण से सेबी चेयरमैन अजित यागी मिलने वाले हैं और माना जा रहा है कि दोनों के बीच yes bank के संकट पर बात होगी। इस बीच मुख्य आर्थिक सलाहकार कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम ने कहा है कि खाता धारकों को डरने की जरूरत नहीं है, किसी को कोई नुकसान नहीं होगा। लेकिन इसके बावजूद शहर शहर yes bank के एटीएम पर पैसा निकालने के लिए अफरा तफरी है। कई जगहों पर एटीएम में पैसे की किल्लत हो गई है। पूरे घटनाक्रम का असर yes bank के शेयर्स पर भी पड़ा है। शेयर्स में भारी गिरावट दर्ज की गई है। तो देश के चौथे सबसे बड़े बैंक के ग्राहकों में हड़कंप है। सबको अपनी गाढ़ी कमाई डूबने का खतरा सता रहा है। बैंक को बचाने के लिए RBI ने कुछ कदमों का ऐलान किया। ग्राहकों में घबराहट लेकिन और बढ़ गई है। आधी रात से एटीएम पर खाताधारकों की भीड़ लग गई। अभी भी कई शहर ऐसे हैं जहां पर एटीएम में लंबी कतारें हैं। जगह एटीएम में पैसा खत्म होने की खबरें भी आ रही हैं।
जब आपकी गाढ़ी कमाई आंखों के आगे डूबती नजर आए तो क्या हाल होगा। अहमदाबाद में yes bank के बाहर खड़ी इस महिला का दर्द देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं।
मैं रोज देखती हूँ कि बैंक की जो शेयर बाजार है वो डाउन हो रहा है, तो मुझे थोड़ा उठा लेना था। कि बोला आंटी मत चिंता करो, कुछ नहीं होगा, टेंशन तो बहुत हो। और बच्चे पहले मना कर रहे थे कि मत खोल मत खोल, मैं बोली नहीं, मैं नज़दीक है तो रोज जाके कुछ भी मैं कर सकती हूँ।
चाहे अहमदाबाद हो या जयपुर, मुंबई हो या दिल्ली, इस वक्त पूरे देश में फैले yes bank के सभी ग्राहकों की स्थिति एक जैसी है। होली से पहले उनकी खुशियों पर मानो पानी फिर गया है।
आप पैसा निकालने आए हैं अंदर, तो क्या आपको कहीं अभी थोड़ा सा ऐसा डर लग रहा डर लग रहा है कि हो सकता है कि बैंक जो है थोड़े टाइम में आप पैसे ना निकाल पाए या बैंक बंद हो जाए?
हाँ जी, यही बात है। हम निकालने में किसी से गार्ड से निकलवा लेते हैं
हाँ, तो और किसी और एटीएम में कोशिश की आपने पैसा निकालने का?
और कहीं नहीं गए थे।
और कहीं नहीं गए, बस आप यहीं पे आए हैं।
बैंक के बाहर हमें जितने लोग मिले सबके अपने अपने दर्द। एक कंपनी चलाने वाले एक शख्स का दर्द सुनिए।
काफ़ी दिक्कत आ रही है। जैसे मेरे खुद की फर्म एक एजुकेशन कंपनी है। अब कल ही मैंने लोगों को सैलरी भी प्रोवाइड किया हुआ है। अब एक्चुअल आज मैंने पूछा मॉर्निंग में, जो मेरी ब्रांच है मणिनगर ब्रांच है वहाँ पर, तो वो लोग कुछ प्रॉपर आंसर नहीं दे रहे।
लखनऊ के प्रदीप गोयल एक कंपनी चलाते हैं। कंपनी में एक सौ सैंतालीस लोग काम करते हैं। होली करीब है, सबको पैसा चाहिए। गोयल ये समझ नहीं पा रहे हैं कि अब इन जरूरतों को कैसे पूरा करें।
सबको सैलरी देनी है, त्यौहार सर पे है, क्या समझाऊंगा, कैसे उनका त्यौहार बनेगा, क्या बनेगा। सरकार को यही करना था तो भाई होली के बाद कर लेते, कौन देखेगा हमको, या देश वाकई में भगवान भरोसे चल रहा।
लेकिन इन ग्राहकों की चिंता सिर्फ ये नहीं है कि सिर्फ पचास हजार से क्या होगा, बल्कि चिंता ये भी है कि कई पेटीएम से पैसे भी नहीं निकल रहे। इससे भरोसे का संकट खड़ा हो रहा है।
और सैलरी अकाउंट में मैं सैलरी उठा नहीं पा रहा हूँ मैडम, और मेरे सारे इंस्टॉलमेंट, सारे हाउसिंग के और सब इंस्टॉलमेंट इससे ही कटते हैं।
चार ए टी एम पे गया तो ऑलरेडी चार ए टी एम पे मेरे को पैसा नहीं, सब ए टी एम बंद ही था।
जिनका घर चलता है, जिसको इमरजेंसी में पैसे चाहिए तो सब अटक पड़ेगा और खास करके इमरजेंसी में कोई मेडिकल इमरजेंसी आए।
ग्राहक कंफ्यूज हैं कि अचानक आए इस संकट पर क्या करें। जिनका बैंक खाता सिर्फ yes bank में है, उनके लिए और भी मुश्किल स्थिति है।
करीबन पंद्रह एक लाख रुपए हमारे बैंक में है और दो बैंक में गया तो दोनों बैंक बंद है। ए टी एम में से पैसा नहीं निकल रहा है और कोई जवाब देने के लिए यहाँ पे है ही नहीं।
सरकार से लेकर बैंकिंग के जानकार तक ग्राहकों को ना डरने की नसीहत दे रहे हैं। ग्राहकों को बताया जा रहा है कि RBI yes bank को उबारने में लगी हुई है। yes bank के खाता धारकों के सामने जो स्थिति है उसमें चिंता स्वाभाविक है।
मेरा ये कहना है RBI से, yes bank के अंदर जो कस्टमर होते हैं वो क्या नॉर्मल कस्टमर होते हैं? नहीं होते, वो एक बिजनेसमैन होते हैं जिनका एक दिन का ही पचास हजार नहीं लाखों की ट्रांजेक्शन होती है। वो एक दिन में ही अपने सप्लायर को लाखों के चेक जारी करते हैं। आज इनका ये कहना है कि हमने क्लियरिंग भी आपके सिस्टम में करें, मतलब आपने जो चेक सप्लायर को दिए हैं वो सबके सब डिसऑनर होने जाएंगे। अगर डिसऑनर होंगे तो एक रेपुटेशन पे, एक व्यापारी की रेपुटेशन पे क्या फर्क पड़ेगा?
फिलहाल RBI ने एक महीने की समय सीमा तय की है, लेकिन क्या एक महीने में सब ठीक हो जाएगा? आज तक ब्यूरो।
आखिर RBI ने कल ऐसा कौन सा कदम उठाया जिसकी वजह से yes bank के ग्राहकों में खौफ फैल गया? देखिए हमारी ये रिपोर्ट।
आधी रात को अचानक मुंबई के yes bank के एटीएम पर कैश निकालने के लिए लोगों की भीड़ उमड़ने लगी। लोग खौफ में थे। ऐसा लग रहा था कि आज की रात पैसा नहीं निकाल पाए तो फिर पैसा डूब जाएगा।
बहुत दिक्कत आ रही है, आप नहीं निकाल पा रहे हैं, it's not easy और सिस्टम हैंग हो रहा है, ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस नहीं चल रही हैं।
ऑनलाइन सब कुछ करने की कोशिश करी, कभी पासवर्ड गलत आ रहा है, कभी लॉगिन फील्ड आ रहा है, कभी कैप्चर कोड गलत आ रहा है, मतलब हर तरीके से कुछ लॉगिन हो ही नहीं रहा है।
हो ही नहीं रहा। इससे पहले रूटीन में होता था।
उससे पहले मैं रोज़ ट्रांजेक्शन कर ही रहा हूँ मेरे करंट अकाउंट से, सेविंग अकाउंट से।
मुंबई, अहमदाबाद, भोपाल, लखनऊ, जयपुर, तमाम शहरों के yes bank के ग्राहकों में निकासी को लेकर अफरा तफरी मच गई। ये सिलसिला दोपहर तक जारी रहा। मुंबई पुलिस ने एस ओ एस जारी कर ए टी एम पर जाकर ये देखना शुरू कर दिया कि कहीं भीड़भाड़ से कानून व्यवस्था की स्थिति तो नहीं बन रही। सबके मन में यही खौफ था कि कहीं बैंक ही ना बंद हो जाए।
नमस्कार, मैं हूं अंजना ओम कश्यप। हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए आज तक, और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।